Kidney ये हमारी बॉडी का एक बेहद स्पेशल पार्ट है। स्पेशल इसलिए क्योंकि ये हमारे ब्लड से टॉक्सिक एलिमेंट्स को बाहर निकालती है और साफ खून को हार्ट के जरिए पूरी बॉडी में पहुंचाती है। लेकिन तब क्या होगा जब kidney ही सिकुड़ने लग जाए? और इससे होगा ये कि हमारी बॉडी की खून फिल्ट्रेशन की प्रक्रिया रुक जाएगी। तो इसी समस्या को देखते हुए आज हम इस वीडियो के जरिए kidney सिकुड़ने के कारणों को बताने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर kidney सिकुड़ती क्यों है। Kidney में नेफ्रॉन होते हैं और जब ये दब जाते हैं तो kidney सिकुड़ने लगती है। और जैसा कि आप जानते हैं, जब कोई भी चीज सिकुड़ती है तो उसका आकार छोटा होने लगता है। ठीक ऐसे ही जब kidney सिकुड़ने लगती है तो वो भी आकार में छोटी होने लगती है। अब ऐसे में सिकुड़ी हुई kidney में खून को फिल्टर करने की क्षमता बिल्कुल ही कम हो जाती है। Kidney के सिकुड़ने का सबसे पहला कारण है high blood pressure. तो इसे समझने से पहले हम आपको एक उदाहरण देते हैं। चलिए मान लीजिए कि एक व्यक्ति दिन में 10 रोटी खाता है और हेल्दी भी है, फिर उसकी रोटियां आधी कर दी जाती हैं तो तब क्या होगा? और होगा ये कि जब उसकी डाइट पूरी नहीं होगी तो कमजोर होने लगेगा और फिर बाद में वो बीमार भी हो सकता है। ठीक ऐसे ही जब blood pressure हाई होता है तो kidney में खून सही ढंग से नहीं जा पाता और जब kidney को खून सही से नहीं मिलता तो kidney सिकुड़ने लगती है। इसके अलावा यूरिन में दिक्कत होने से भी kidney सिकुड़ सकती है। अगर यूरिन में किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो इससे kidney में एक दबाव बनता है और kidney में नेफ्रॉन दबने लग जाते हैं, जिसके कारण kidney सिकुड़ने लगती है। पथरी के कारण भी kidney सिकुड़ सकती है, क्योंकि जब kidney में पथरी होती है तो उससे kidney की फंक्शनिंग ठीक तरीके से नहीं हो पाती। इससे kidney में एक दबाव बनता है और kidney सिकुड़ने लगती है। अब आप सोच रहे होंगे कि kidney सिकुड़ने के बारे में पता कैसे चलेगा। आप तो ये जानते ही होंगे कि अगर आपको कोई भी बीमारी है तो उसके लक्षण आपके शरीर में सीधा देखने को मिलते हैं। ठीक इसी तरह से kidney सिकुड़ने के लक्षण हमारी बॉडी में साफ देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको अपने हाथ, पैर, टखने और चेहरे में सूजन देखने को मिल सकती है। साथ ही यूरिन का रंग गाढ़ा होना, यूरिन की मात्रा का बढ़ना या अधिक कम होना, बार-बार यूरिन आने का एहसास होना, यूरिन में झाग आना, शरीर में कमजोरी, थकान, शरीर में oxygen का कम होना, गर्मी में ठंड महसूस होना, बुखार, त्वचा में रैशेस और खुजली, खून में यूरिया का स्तर बढ़ जाना, मुंह से स्मेल आना, मितली और उल्टी, लंग्स में फ्लूइड जम जाना, जिससे सांस लेने में दिक्कतें आ सकती हैं। अगर आपको लगातार ऐसा कुछ दिनों तक महसूस होने लगे तो समझ जाइए कि आपकी kidney सिकुड़ रही है। लेकिन ये भी जरूरी नहीं कि ये लक्षण केवल kidney सिकुड़ने के ही हों। इसके अलावा इन लक्षणों का दिखना kidney के अन्य बीमारियों को भी न्योता देता है। लेकिन वहीं अगर आप वक्त रहते इन लक्षणों को पहचान लें तो kidney की बीमारी को गंभीर होने से रोक सकते हैं। अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ, अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।